Hello viewers, welcome to my YouTube channel healthy foodie. दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूंगी कुछ ऐसी खास खाने पीने की चीज़ों के बारे में जो कब्ज यानी कि Constipation की समस्या को दूर करने में मदद करेंगी। कब्ज की समस्या ज़्यादातर बहुत से लोगों को होती है और कब्ज से ही पेट की आधी से ज़्यादा दिक्कतें भी शुरू होती हैं। दरअसल कब्ज के कुछ कारणों में सबसे बड़ा कारण होता है खराब लाइफस्टाइल और डाइट। डाइट में मसालेदार और तली भुनी चीज़ों का ज़्यादा सेवन करने वाले लोग कब्ज का शिकार ज़्यादा बनते हैं। इसके अलावा अगर आपका लाइफस्टाइल बहुत ही बिल्कुल भी एक्टिव नहीं है या फिर आप पानी भी बहुत ही कम पीते हैं, वो लोग भी कब्ज, गैस, एसिडिटी की परेशानी से उलझे ही रहते हैं। ऐसे लोगों की अंदर की बाउल मूवमेंट या तो बहुत धीमे तरीके से होती है या रुकी ही रहती है, जिससे कि मल अंदर ही फंसा रहता है। तो ऐसे में चलिए वीडियो में जल्दी से जानते हैं कौन सी चीज़ें कब्ज को होने से बचाती है और पेट को साफ करती है। पहला है अंजीर। दोस्तों, कब्ज दूर करने में सबसे पहले नंबर पर आती है अंजीर। अंजीर में protein, fibre, vitamin A, vitamin B, iron, ये कई सारे पोषक तत्वों से भरपूर सेहत के लिए बहुत ही गुणकारी फल है। ये पंसारी के यहाँ आसानी से मिल जाती है। कब्ज के लिए रात में खाना खाने के बाद दो अंजीर को एक गिलास दूध में उबाल ले। अच्छे से दूध उबलने पर अंजीर को चबा चबा के खा ले और दूध को हल्का ठंडा होने पर ऊपर से ही पी ले। कुछ ही दिनों में दूध के साथ अंजीर को लेने से आपको कब्ज से छुटकारा मिल जाएगा। कुछ लोगों को तो एक ही दिन में आराम मिल जाता है। इससे आंतों की खुश्की दूर होकर आंतों में चिकनाई आती है, जिससे कि मल निकालने की प्रक्रिया आसान हो जाती है। दूसरा है एलोवेरा। दोस्तों, कब्ज दूर करने के लिए एलोवेरा का रस भी बड़ा फायदा करता है। सुबह भूखे पेट ही आधे गिलास गर्म पानी में 15 से 20 मिलीलीटर एलोवेरा जूस मिलाकर पीने से आंतों में मूवमेंट होता है, जिसके चलते पेट में फंसा मल बाहर आता है और पेट की अच्छे से सफाई होती है। कब्ज के साथ साथ मोटापा, गैस, एसिडिटी, स्किन और बालों के लिए भी एलोवेरा का रस बहुत ही फायदेमंद होता है। तीसरा है पालक। दोस्तों, कब्ज रोगियों के लिए पालक को अपनी डाइट में शामिल करना भी बहुत ही फायदेमंद रहता है। पालक में मौजूद फाइबर, विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स, इन तत्वों से भरपूर पालक कब्ज दूर करने में बहुत ही गुणकारी होती है। पालक को आप दाल पालक, पालक का रायता, पालक की रोटी, पालक का सूप या फिर पालक की सब्जी किसी भी रूप में शामिल कर सकते हैं। पालक आंतों की गति बढ़ाकर उनकी सही से सफाई करती है, पाचन को मजबूत बनाती है। मोटापा, खून की कमी, कैल्शियम की कमी को दूर करने में भी पालक बहुत ही अच्छी होती है।
अगला है पपीता। दोस्तों, कब्ज दूर करने वाले फूड्स में नंबर चार पर है पपीता। खराब पाचन क्रिया को सुधार कर कब्ज दूर करने में पपीता एक बेहतरीन फल है। रेशे से भरपूर पपीता शरीर से हानिकारक टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में आंतों की मदद करता है, हाजमा को सुधारता है। सुबह नाश्ते में पके हुए पपीते के छोटे-छोटे टुकड़े काट कर हल्का काला नमक या फिर काली मिर्च का पाउडर डालकर खाने से ही कब्ज से कुछ ही दिनों में पपीता राहत दिलाने में मदद करता है। पांचवा है सेब। दोस्तों, सेब का फल भी कब्ज दूर करने में अहम भूमिका निभाता है। सेब में भरपूर फाइबर मौजूद होता है जो स्टूल को लूज करता है, जिससे कि आंतों में फंसा मल आसानी से बाहर आने लगता है। अगर आप कब्ज से राहत चाहते हैं तो खाली पेट सेब को छिलके समेत खाने से बहुत ही लाभ मिलता है। छठा है भुने हुए चने। दोस्तों, भुने हुए चने भी कब्ज की दिक्कत को कम करने में बहुत ही फायदा करते हैं। भुने हुए चने खाने से शरीर को ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि ज़्यादा पानी पीने से शरीर का बाउल मूवमेंट बहुत ही अच्छा होता है और फंसा मल आंतों से जल्दी बाहर आने लगता है। भुने हुए चने खाने से पेट के मेटाबॉलिज्म को भी तेज बनाते हैं और पेट से जुड़ी और समस्याओं से भी बचाव करने में मदद करते हैं। सातवां है केला। दोस्तों, केले का खाना भी कब्ज की परेशानी से निजात दिलाने में एक फायदेमंद फल होता है। इसमें पोटेशियम, फाइबर अच्छी मात्रा में होता है, जो बॉडी की पाचन क्रिया को दुरुस्त बनाते हैं, जिससे कि ठोस मल धीरे-धीरे नरम होने लगता है और आंतों से बाहर निकलने लगता है। वहीं केले में पैक्टिन नामक एक विशेष फाइबर भी पाया जाता है, जो गैस, एसिडिटी, पेट में अल्सर, इन सब दिक्कतों से भी बचाकर रखता है। तो दोस्तों, ये थी ऐसी खास खाने पीने की चीज़ें जो कब्ज से राहत दिलाने में आपको अपनी डाइट में शामिल करना अच्छा रहता है।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए इस यूट्यूब चैनल को जिसका नाम है Healthy foodie, ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, thank you.